So हेलो friend वेलकम टू my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फिर आज के जो वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो फ्रेंड, मेरे ऐसे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर जो कि मुझसे पूछते हैं, तो उनका क्वेश्चन ये होता है कि हमारी जो भी electric vehicle इंडिया में अवेलेबल है और हमने कई बार ये भी सुने हैं कि उसके ऊपर आपको कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, बिना लाइसेंस के आप वो electric vehicle को चला सकते हो। तो क्या ये चीज़ सही है या गलत है? अगर ये चीज़ सही भी है तो इसकी क्या क्या कंडीशंस है, ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको क्लियर करने वाला हूँ। अगर आप electric vehicle से रिलेटेड जो भी आपके डाउट है वो क्लियर करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। इस वीडियो के अंदर आपके सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं electric vehicle से रिलेटेड, वो चाहे आरसी हो, इंश्योरेंस हो या लाइसेंस से रिलेटेड हो, कुछ भी X Y Z. So friend, ज़्यादा टाइम वेस्ट आपका यहाँ नहीं करूँगा, सीधा पॉइंट पे आते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, सबसे पहले जो पॉइंट ये आता है कि हम जो electric vehicle है वो चाहे टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर, उसे बिना लाइसेंस के चला सकते हैं, क्या लाइसेंस की ज़रूरत है या नहीं? पहला आंसर आपको यहाँ क्लियर दे देता हूँ, जो कि मैंने आर्टिकल्स पढ़ा हूँ, जितनी भी मेरी नॉलेज है उसके हिसाब से आपको कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ रियलिटी है। टू, वो चाहे टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर, अगर वो electric vehicle है तो आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, लाइसेंस मैंडेटरी नहीं है। वैसे है, अगर आप पे पहले बना होगा लाइसेंस जो भी आपकी पेट्रोल डीजल व्हीकल का, यस आप उसे रख सकते हो। लेकिन कोई ऐसा पर्सन है जिसके पास लाइसेंस नहीं है बट वो electric vehicle यस चला सकता है, वहां आपको कोई भी लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मैं यहाँ लेकिन क्यों बोल रहा हूँ, कुछ कंडीशंस है वो सुन लो, नहीं तो ऐसा है मैंने यहाँ आपको बता दिया कि लाइसेंस की जरूरत नहीं है, ये आपको पता है, तो ऐसे में कोई भी चला रहा है, कुछ चीज़ें हैं उस पर ध्यान देना और अच्छे से समझना। अभी मैं क्या बता रहा हूँ वो चीज़ अच्छे से समझो। यहाँ कुछ एज लिमिट्स है, अगर आप electric vehicle ड्राइव करते हो तो कुछ एज लिमिट है, तभी आप बिना लाइसेंस के ड्राइव कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी एज 18 से ऊपर है तो यस डेफिनेटली आपको electric vehicle के लिए लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, बिना लाइसेंस के आप electric vehicle चला सकते हो, इस पे कोई शक नहीं है, ये चीज़ रियलिटी है। बट अगर आप 18 साल से नीचे हो तो आपको अगर ये भी डाउट होगा कि 18 साल से नीचे भी बिना लाइसेंस के चला सकते हो, तो ये चीज़ बिल्कुल रॉन्ग है। अगर आपकी एज 18 से नीचे है तो आपको वहाँ लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी, लाइसेंस होना चाहिए। अगर आप 18 से नीचे हो तो आपको लाइसेंस की ज़रूरत है, लाइसेंस लगेगा, बिना लाइसेंस के आप नहीं चला सकते, वो चाहे electric vehicle हो, पेट्रोल हो या डीजल, एक्स वाई जेड जो भी। बट अगर आप 18 से नीचे हो तो आपको लाइसेंस लगेगा। कोई अगर आपको पकड़ता है electric vehicle के साथ भी तो 18 से नीचे हो तो आपको लाइसेंस लगेगा ही लगेगा, वो चाहे लर्निंग हो या एक्स वाई जेड कुछ भी।
अगर आप अठारह से ऊपर हो, अठारह से ज़्यादा आपकी एज है, तो कोई भी लाइसेंस की आपको ज़रूरत नहीं है। चलो अब ये तो बात होगी लाइसेंस से रिलेटेड कि हमें electric vehicle के लिए कोई भी लाइसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो लोगों के माइंड में कन्फ्यूज़न है कि वो ये सोचते हैं कि लाइसेंस अगर एक electric vehicle है उसमें लाइसेंस भी नहीं लग रहा है तो हो सकता है शायद हमें आरसी की भी कोई ज़रूरत ना हो, इंश्योरेंस भी नहीं कराते हैं, कोई ऐसी वैसी ज़रूरत नहीं है। तो एक चीज़ बता दूं, भले ही electric vehicle में लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपके व्हीकल की जो आरसी है, आपके व्हीकल का जो इंश्योरेंस है, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैंडेटरी है। और electric vehicle के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंश्योरेंस बिल्कुल वैलिड होना चाहिए, आरसी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई सारे लोग ये सोचते हैं कि इसमें एक तरह से खिलौना समझते हैं electric vehicle को, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी है। वो ये समझते हैं कि electric vehicle का इंश्योरेंस नहीं भी कराए तो चलेगा, आरसी अगर हम साथ में लेके नहीं भी निकले तो भी चलेगा, तो वो ये समझते हैं। बट रियलिटी ये नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। भले ही वो electric vehicle हो, वो रोड पे चलती है, वो व्हीकल एक्सीडेंट्स भी कर सकती है। आप electric vehicle को खिलौना मत समझो। भले ही उसके अंदर वो ना तो इंजन है, ना पेट्रोल ना डीजल से वो चलती है, बट उसके अंदर भी पावर प्रोड्यूस होता है, रोडों पे वो चलती है और उससे भी एक्सीडेंट्स हो सकते हैं, एक्सीडेंटल प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सब चीज़ें मैंडेटरी है, आपकी आरसी, आपका इंश्योरेंस, ये सब होना चाहिए। तो ये सब चीज़ों में आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत हो कि अगर electric vehicle है तो उसमें लाइसेंस नहीं लगता है तो उसके साथ आरसी भी नहीं लगेंगी, इंश्योरेंस भी नहीं लगेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो ये चीज़ आपके माइंड में नहीं डालना है। तो फिर आशा करता हूँ आपको ये सब चीज़ें अच्छे से समझ गई होंगी। जो भी आपके डाउट है electric vehicle से रिलेटेड वो इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गए होंगे। और कोई भी आपके डाउट है इससे रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड या फिर कोई अदर, तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हो। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो। मैं क्यू एन ए भी करता हूँ, सिंगल कमेंट पिक करता हूँ और वीडियो के अंदर इन डिटेल आपको एक्सप्लेन करता हूँ, वो भी आप कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में जाके। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।